नमस्कार दोस्तों, आज हम आप सबों को लाभ हानि में बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ाएंगे दोस्तों साथी। तो देखिए दोस्तों, आज का पहला सवाल क्या कह रहा है, चीनी को एक सौ बीस रुपये प्रति केजी के हिसाब से बेचा गया, अगर कुल मिलाकर चार सौ अस्सी रुपये का नुकसान हुआ तो दस प्रतिशत का नुकसान हुआ, कितना किलो चीनी बेची गई थी। अब देखिए दोस्तों, रियल में ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को लगाएंगे कैसे या बनाएंगे कैसे दोस्तों साथी। तो देखिए दोस्तों, सवाल के अंदर कह रहा है कि चीनी के मूल नुकसान जो हुआ है वो दस प्रतिशत का हुआ है। इसका मतलब सीपी मान लीजिए दोस्तों, सीपी आप कुछ भी मान सकते हैं दोस्तों। तो सीपी मान लीजिए सौ रुपये, चीनी का दाम जो था दोस्तों वो सौ रुपये था। तो बताइए दोस्तों, दस परसेंट नुकसान पे बेचा गया है, इसका मतलब एसपी कितने में किया गया होगा। एसपी निकालेंगे, विक्रय मूल्य निकालेंगे। अगर सौ रुपये का सामान दोस्तों आपको दस प्रतिशत हानि पे बेचना है तो आप सामान को नब्बे रुपये में बेचेंगे। सामान का विक्रय मूल्य कितना हो गया दोस्तों, नब्बे रुपये हो गया। अब लॉस कितना होगा दोस्तों, हानि कितने की हो जाएगी, तो लॉस हो जाएगी दस रुपये की, दस रुपये की हानि हो जाएगी। लेकिन सवाल में दिया गया जो नुकसान हुआ वो चार सौ अस्सी रुपये का नुकसान हुआ है, तो चार सौ अस्सी रुपये का नुकसान हुआ है। देखिए दोस्तों, यहाँ से जो नुकसान हो रहा है वो दस रुपये का हो रहा है, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चार सौ अस्सी रुपये का नुकसान हो रहा है। तो बताइए दोस्तों, दस में किसका गुणा करते हैं, चार सौ अस्सी बन जाए। तो देखिए दोस्तों, इसमें अड़तालीस का गुणा हो जाएगा, अड़तालीस का गुणा कर देंगे तो आपको नुकसान आ जाएगा चार सौ अस्सी रुपये का। जब इधर अड़तालीस का गुणा किए हैं तो एसपी में भी अड़तालीस का गुणा कर देंगे। इसका मतलब कितने रुपए का हम चीनी बेचें ये निकल जाएगा दोस्तों। अब कह रहा है कि कितने प्रतिशत की, कह रहा है कितना किलो चीनी बेचा गया। तो बताइए दोस्तों, कितना किलो चीनी बेचा गया ये निकालना है दोस्तों। तो कितना किलो चीनी बेचा गया उसको निकालते हैं, तो क्या होगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, बेचा कितना गया है, नब्बे गुणे अड़तालीस बटे एक किलो चीनी का दाम क्या सवाल के अंदर दिया गया दोस्तों। तो एक किलो चीनी का दाम दिया गया दोस्तों सवाल के अंदर एक सौ बीस रुपये, तो एक सौ बीस का भाग लगा देंगे दोस्तों तो मिल जाएगा कितना किलो चीनी बेचा गया। इससे ये जीरो जीरो काट देंगे, इससे काटेंगे दोस्तों तो चार बार में इसका गुणा कर लेंगे, कितना मिल जाएगा दोस्तों, छत्तीस। इसका मतलब छत्तीस किलो चीनी बेची गई थी। सवाल का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों छत्तीस के जी। इसका मतलब सब जो चीनी बेचा गया दोस्तों वो छत्तीस किलो चीनी बेचा गया। अब देखिए दोस्तों, आशा और उम्मीद करते हैं ये आज का पहला क्वेश्चन है और आप बड़े आराम से समझ गए होंगे, इसमें डाउट या दिक्कत नहीं होगा। तो नेक्स्ट अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक वस्तु का अंकित मूल्य एक सौ साठ रुपये है, परंतु एक ग्राहक ने इसे एक सौ बाईस दशमलव चार रुपये में खरीदा, जिसमें उसे दो छूट मिली थी। यदि पहली छूट दस प्रतिशत की थी तो दूसरी छूट ज्ञात करें। देखिए दोस्तों, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए दोस्तों, आपको जितने भी सवाल रखे हैं इस वाले पार्ट में, आपके सारे exam SSC CGL mains tier one, tier two और बहुत सारे एग्जामों से मिला के क्वेश्चन को रखा रखा गया है दोस्तों। रख, जो भी क्वेश्चन रखे हैं वो बहुत ज़्यादा एग्जामों के लिए यूजफुल क्वेश्चन है।
और देखिए दोस्तों वस्तु का अंकित मूल्य कितना है, तो वस्तु का अंकित मूल्य एक सौ साठ रुपये है। वस्तु का अंकित मूल्य एक सौ साठ रुपये है। अब मान लीजिए दोस्तों दुकानदार अगर एक ही छूट देता दस प्रतिशत का, तो दस प्रतिशत का अगर एक ही छूट देता दस प्रतिशत का, तो कितने रुपए में सामान बेचता। अब देखिए दोस्तों इसका दस प्रतिशत का मान निकालेंगे सोलह, इसका मतलब सामान बेचता, इसमें से इसको हटा देते हैं, एक सौ चौवालीस रुपये में सामान बेचता। अगर दुकानदार एक ही छूट देता ओनली वन दस दस प्रतिशत का, तो सामान को बेचता है एक सौ चौवालीस रुपये में, लेकिन एक छूट और दिया, दूसरा छूट। अब दूसरा छूट कितने का ये भी आपको फाइंड करना है। सामान रियल में बेचा गया है एक सौ बाईस दशमलव चार रुपये में, एक सौ बाईस, एक सौ बाईस दशमलव चार को घटा देंगे दोस्तों तो क्या मिलेगा दोस्तों, सिक्स मिल जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों पॉइंट लगा के वन मिल जाएगा, और यहाँ पे क्या मिलेगा दोस्तों, वो यहाँ पे टू मिल जाएगा। इसका मतलब दूसरा जो छूट है ना दोस्तों वो इक्कीस दशमलव छः रुपये का दूसरा छूट है। तो दूसरा छूट नहीं, छूट प्रतिशत निकालेंगे तो दूसरा छूट प्रतिशत निकालते हैं दोस्तों, तो दूसरा छूट प्रतिशत कितने का होगा दोस्तों वो हम निकालते हैं। बताइए रुपए में कितने का छूट मिला है दोस्तों, इक्कीस दशमलव छः रुपये का। कितने पे दोस्तों, एक सौ चौवालीस पे गुणे सौ कर देंगे दोस्तों तो प्रतिशत मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों एक अंक पे दशमलव है, अगर हम एक जीरो काट देते हैं दोस्तों तो ये दशमलव गायब हो जाएगा दोस्तों। अब इसको काट देंगे दोस्तों, इसको अगर हम दो से काटते हैं तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, बहत्तर, इसको दो से काटेंगे तो पाँच, इससे ये काट देंगे दोस्तों तीन बार में, इसका मतलब गुणा करेंगे तो कितना मिल जाएगा दोस्तों, पंद्रह। इसका मतलब जो दूसरा छूट था दोस्तों वो पंद्रह प्रतिशत का था। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे, इसमें आपको डाउट या दिक्कत नहीं हुआ होगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, यहाँ पे हम एक सौ चौवालीस रखें, इस वाले पॉइंट को आप ध्यान रखिए। एक सौ चौवालीस क्यों रखें दोस्तों, देखिए दोस्तों जब पहला छूट निकाले हैं दस प्रतिशत का तो सामान बेचेगा कितने में दोस्तों, तो एक, एक सौ चौवालीस रुपये में सामान बेचेगा। अब जो एक सौ चौवालीस रुपये में सामान बेच रहा है दोस्तों, ये दूसरे छूट के लिए ये क्या हो जाएगा दोस्तों, सीपी हो जाएगा, इसलिए इसको नीचे रख देंगे दोस्तों। अब काट पीट करने आपको आता है दोस्तों, काट पीट करेंगे तो आपको आंसर क्या मिलेगा, पंद्रह प्रतिशत का दूसरा छूट है। पहला छूट जो था दोस्तों, पहला छूट वो दस प्रतिशत का था, और जो दूसरा छूट था दोस्तों वो पंद्रह प्रतिशत का था। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों अब इतना समझाने के बाद ये क्वेश्चन आप बड़े आराम से समझ गए होंगे। नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ चलते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए प्यारे दोस्तों नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, चावल की कीमत चालीस प्रतिशत घटी, एक व्यक्ति आठ सौ रुपए में सोलह किलो चावल अधिक खरीद सकता है, चावल की अब की कीमत ज्ञात कीजिए। अब देखिए दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन तो रियल में आपको परसेंटेज में पढ़ाए हैं, लेकिन यहाँ लाभ में आया है तो देखिए दोस्तों, अब देखिए दोस्तों चावल की कीमत चालीस प्रतिशत घटी। अब देखिए दोस्तों आठ सौ रुपये में कोई व्यक्ति सोलह किलो चावल अधिक खरीद सकता है। अगर बताइए दोस्तों जो व्यक्ति था वो सोलह किलो चावल अधिक नहीं खरीदा होता तो कितना पैसा बचा सकता, तो बताइए दोस्तों इसी का चालीस प्रतिशत वो पैसा बचा सकता था, आठ सौ का चालीस प्रतिशत बचा लेता, क्योंकि दुकानदार को आठ सौ रुपये दे रहा है तो सोलह किलो चावल अधिक पा रहा है, इसका मतलब चालीस प्रतिशत दाम घट गया चावल की कीमत में, इसका मतलब कितना रुपये बचा सकता था। तो देखिए दोस्तों इसका अगर हम दस प्रतिशत का मान निकालेंगे क्या मिलेगा दोस्तों, इसका अगर हम दस प्रतिशत का मान निकालते अस्सी मिल जाएगा, तो चालीस का मान क्या मिल जाएगा दोस्तों, तीन सौ बीस। इसका मतलब वो व्यक्ति तीन सौ बीस रुपये बचा सकता था, लेकिन वो व्यक्ति क्या किया, तीन सौ बीस रुपये बचाया नहीं, वो दे दिया और सोलह किलो चावल एक्स्ट्रा मिल गया। तो कह रहा अब चावल की कीमत कितनी होगी, तो अब चावल की कीमत निकालना है तो सोलह का डिवाइड कर देंगे तो कितना मिल जाएगा दोस्तों, बीस रुपये।
इसका मतलब अब चावल की जो कीमत थी वो बीस रुपये है। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए, इसमें आपको डाउट या दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, अगर आपको इस सवाल को समझने में डाउट या दिक्कत हो रहा है तो आप परसेंटेज वाला वीडियो देखिए दोस्तों, वहाँ पे इतनी यूनिक तरीके से बताएं दोस्तों कि आपको दिक्कत या डाउट नहीं होगा दोस्तों। और ये भी देखिए दोस्तों, ये कैसे आया है, तीन सौ बीस रुपये कैसे आया है। देखिए दोस्तों, आठ सौ रुपये व्यक्ति दुकानदार को दे रहा है तो सोलह किलो चावल अधिक पा रहा है। अगर ये सोलह किलो चावल अधिक नहीं लाया होता तो कितना रुपये बचा लेता दोस्तों, तो इसी आठ सौ का चालीस प्रतिशत दाम घट गया तो बचा लेता। इसका दस का मान निकालेंगे अस्सी, चालीस का मान निकालेंगे तो तीन सौ बीस, इसका मतलब तीन सौ बीस रुपये बचा लेता। लेकिन वो व्यक्ति तीन सौ बीस रुपये बचाया नहीं, सोलह किलो चावल अधिक ला लिया। इसका मतलब जब सोलह किलो चावल अधिक ला लिया तो अब का दाम निकालेंगे, तीसरी सोलह का डिवाइड कर देंगे तो कितना मिल जाएगा दोस्तों, जब इस सोलह का डिवाइड करेंगे तो आपको मिल जाएगा बीस रुपये। इसका मतलब हुआ बीस, बीस, बीस रुपये प्रति के जी चावल क्या है, अब का दाम है। बीस रुपये प्रति किलो चावल अब का दाम है। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बीस रुपये प्रति के जी। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे। नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ चलते हैं दोस्तों साथी। देखिए प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक दुकानदार किसी वस्तु को सत्रह हजार आठ सौ पचहत्तर रुपये में बेचने के बाद चालीस प्रतिशत का लाभ कमाता है और दुकानदार तीस प्रतिशत का छूट भी देता है। यदि वह छूट नहीं देता तो कुल कितने प्रतिशत का लाभ होता। अब देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन रियल में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए दोस्तों, आपको एक पॉइंट, छोटा सा पॉइंट सिखा रहे हैं, इस पॉइंट को आप ध्यान में रखेंगे दोस्तों तो काम करना रियल में बहुत आसान होता है। देखिए दोस्तों, आपको रियल में बता रहे हैं, एग्जाम के सवाल लगाना बहुत आसान होता है, बस आप ध्यानपूर्वक पढ़िए दोस्तों। और पार्ट वन से आइए दोस्तों, अगर आप कोई चैप्टर पढ़ रहे हैं ना दोस्तों, उसके पार्ट वन से हमारे लास्ट पार्ट तक आइए, आपको उस चैप्टर में कोई प्रॉब्लम या दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। साथ ही मैं गारंटी देता हूं दोस्तों, आपको उस चैप्टर में कोई प्रॉब्लम या दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए दोस्तों, पॉइंट क्या है दोस्तों, देखिए दोस्तों, जो छूट दिया जाता है ना, जो भी छूट दिया जाता है वो एमपी पे दिया जाता है। छूट हमेशा एमपी पे दिया जाता है, अंकित मूल्य पे छूट प्रतिशत दिया जाता है दोस्तों, अंकित मूल्य पे छूट प्रतिशत दिया जाता है दोस्तों। और देखिए दोस्तों, आपको जो लाभ हानि होता है, जो भी लाभ हानि होता है सवाल के अंदर, जो भी लाभ या हानि होगा दोस्तों, वो हमेशा सीपी पे होता है, क्रय मूल्य पे होता है। लाभ हानि क्रय मूल्य पे होता है और जो छूट दिया जाता है वो अंकित मूल्य पे दिया जाता है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो भी सवाल के अंदर छूट दिया जाएगा वो एमपी प्राइस पे दिया जाएगा और जो भी लाभ या हानि होगा वो सीपी पे होगा, क्रय मूल्य पे होगा। अब देखिए दोस्तों, इतने में सामान बेचा गया तो चालीस प्रतिशत का लाभ हुआ है, तो लाभ किस पे होता है दोस्तों, सीपी पे होता है। इसका मतलब सीपी गुणे एक सौ चालीस बराबर एमपी का कितने का छूट है, छूट दिया गया तीस प्रतिशत का, तो एमपी तो छूट कितना है, तीस का छूट है। इसका मतलब सामान बेचेगा कितने में, सत्तर प्रतिशत है, तो प्रतिशत से दोनों साइड में कट के खत्म हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, अगर हम सीपी बाई एमपी में रिलेशन निकालते हैं तो क्या मिलेगा दोस्तों, तो सत्तर बटे एक सौ चालीस मिलेगा। बताइए दोस्तों, सत्तर रुपये का सामान था, अंकित किया गया एक सौ चालीस रुपये, तो रियल में अगर सत्तर रुपये का सामान आप एक सौ, एक सौ चालीस में बेचेंगे तो कुल लाभ प्रतिशत निकालेंगे, तो कुल लाभ प्रतिशत निकालेंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, कुल लाभ प्रतिशत तो सत्तर का लाभ हो जाएगा दोस्तों कितने पे, तो देखिए दोस्तों सत्तर पे लाभ हो जाएगा, गुणे सौ कर देंगे तो आपको लाभ प्रतिशत मिल जाएगा। सत्तर से सत्तर कट जाएगा, कितने प्रतिशत का लाभ आ जाएगा दोस्तों, सौ प्रतिशत का। इसका मतलब अगर वो दुकानदार छूट नहीं देता तो उसको सौ प्रतिशत का लाभ हो जाता है। इसका मतलब जितने का सामान खरीद के लाया था उतने रुपए का उसको लाभ भी हो जाता है दोस्तों। तो इस सवाल का राइट आंसर होगा दोस्तों सौ प्रतिशत। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे, इसमें आपको डाउट या दिक्कत नहीं होगा। नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों साथी। और देखिए दोस्तों, अगर प्लीज़ आप वीडियो को यहाँ तक देखते हुए चले आए हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को लाइक पक्का कीजिएगा दोस्तों। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक दुकानदार किसी वस्तु को बीस प्रतिशत लाभ पर बेचता है, उसके साथ पच्चीस प्रतिशत भार में कमी भी करता है, तो कुल लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। और देखिए दोस्तों, ये भी क्वेश्चन रियल में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए दोस्तों, बीस प्रतिशत का लाभ लेना है, बीस प्रतिशत का लाभ लेना है, इसका मतलब मान लीजिए दोस्तों सीपी जो था वो हंड्रेड रुपीज़ था या हंड्रेड के जी था या हंड्रेड ग्राम था, तो सीपी माने दोस्तों हंड्रेड, इसका मतलब बेचेगा कितने में दोस्तों कि उसको बीस प्रतिशत का लाभ हो जाए। इसका दस का मान निकालेंगे सौ, तो बीस का मान निकालेंगे दोस्तों तो दो सौ, इसका मतलब सामान को बेचेगा दोस्तों बारह सौ रुपये में। अब कह रहा है भार में दोस्तों पच्चीस प्रतिशत की कमी करता है। अब देखिए दोस्तों भार में कमी कर रहा है, इसका मतलब मान लीजिए इतना ग्राम था, इतना ग्राम बेचेगा। अब देखिए बताइए दोस्तों भार में पच्चीस प्रतिशत की कमी कर दे रहा है, तो बताइए दोस्तों इसका अगर हम पचास प्रतिशत का मान निकालते हैं तो पाँच सौ, तो पच्चीस पचास का आधा है तो इसका आधा कर देंगे तो ढाई सौ, इसका मतलब ढाई सौ कम तौल रहा है दोस्तों। तो जब ढाई सौ कम तौल रहा है इसका मतलब रियल में वो सामान बेच कितना रहा है, तो ढाई सौ इसमें से घटा देंगे, ढाई सौ घटा देंगे तो क्या मिलेगा दोस्तों सात सौ पचास। अब देखिए दोस्तों आपको बेईमान दुकानदार में बताया है जो गलत वाट होता है उसी को सीपी माना जाता है, इसका मतलब कर, रियल वाला क्रय मूल्य कितना होगा दोस्तों सात सौ पचास रुपये। अब बताइए दोस्तों सामान सात सौ पचास रुपये में खरीद के लाया और बेचा कितने में, बारह सौ रुपये में, तो कितने का लाभ होगा? तो दोस्तों लाभ प्रतिशत निकाल लेंगे, तो लाभ प्रतिशत निकालेंगे दोस्तों, बताइए इसमें से दोस्तों इसको घटा देंगे तो जीरो मिल जाएगा दोस्तों, यहाँ पे पाँच मिल जाएगा दोस्तों, यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों ग्यारह चार मिल जाएगा दोस्तों। इसका मतलब चार सौ पचास रुपये का लाभ हो गया कितने पे दोस्तों, तो सात सौ पचास रुपये पे, गुणे सौ कर देंगे तो प्रतिशत मिल जाएगा दोस्तों। एक जीरो से एक जीरो काट देंगे दोस्तों, फिर इसको काट देंगे पच्चीस, पच्चीस से काटते हैं दोस्तों, तो अगर हम पच्चीस से काटेंगे तो चार इसको काट देंगे, तीन इससे काट देंगे दोस्तों, एक और पाँच, तो गुणा कर देंगे कितना मिल जाएगा दोस्तों, साठ मिल जाएगा, साठ प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। इसका मतलब जो भी दुकानदार है उसको साठ प्रतिशत का लाभ होता। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्त ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे, इसमें आपको डाउट या दिक्कत नहीं होगा। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए प्यारे दोस्तों नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक वस्तु का अंकित मूल्य सत्तावन हजार पाँच सौ रुपए है, यदि दो क्रमागत छूट बारह सही एक बटे दो प्रतिशत और चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत की दी गई तो कुल मिलाकर कितने प्रतिशत की छूट दी गई। अब देखिए दोस्तों रियल में आपको जितने सवाल बता रहे हैं ना आपके एग्जाम के लिए रियल में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आप जिस सवाल को बना नहीं पाएंगे वही सवाल आज हम आपको बताना बता रहे हैं दोस्तों। आप बस ईमानदारी से देखिए दोस्तों, अगर रियल में आपको डाउट या दिक्कत है मैथ या रीजनिंग में तो प्लीज़ आप शुरू से लेकर लास्ट तक वो वीडियो देखिए, शुरू से मतलब पार्ट वन से लेकर जितना पार्ट बनाए सारा वीडियो देखिए, तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा दोस्तों। आपको सवाल लगाना बहुत आराम से आएगा दोस्तों, आप बहुत अच्छे होंगे दोस्तों, आपकी किताब के हर एक सवाल लगेंगे दोस्तों। आप कोई पेपर सेट उठाएंगे दोस्तों उस चैप्टर में आपको दिक्कत या डाउट नहीं होगा। तो हम आपको कोई भी चैप्टर पढ़ाएंगे दोस्तों आप अगर शुरू से लेकर लास्ट तक वो चैप्टर पूरा देखेंगे, कंप्लीट देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा दोस्तों साथी। अब देखिए दोस्तों, हम सवाल के अंदर रुपए को लेकर लगाएंगे नहीं, क्योंकि हमको कुल छूट प्रतिशत निकालना है। अब देखिए दोस्तों, इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है एक बटे आठ। इसका क्या मतलब होता है दोस्तों, इसका मतलब होता है एक बटे सात। ये परसेंटेज वाले वीडियो में आपको सिखा चुके हैं दोस्तों। मान लीजिए कोई दुकानदार है, उसके पास आठ वस्तु है जिसमें से एक वस्तु छूट में दे दे रहा है। मान लीजिए कोई दुकानदार है, उसके पास सात वस्तु है, एक वस्तु छूट में दे रहा है, तो जो छूट में दे रहा है तो बेचेगा कितना वस्तु दोस्तों, इसका मतलब यहाँ पे बेचेगा सात बटे आठ और यहाँ पे बेचेगा दोस्तों छः बटे सात। अब देखिए दोस्तों, सात से सात कैंसिल आउट हो गया। अब देखिए दोस्तों, इसको अगर हम काटते हैं, टू से काटते हैं तो यहाँ पे थ्री बन जाएगा, यहाँ पे फोर बन जाएगा। अब बताइए दोस्तों, किसी के पास चार वस्तु है जिसमें से तीन वस्तु बेच रहा है तो छूट कितना वस्तु कर दे रहा है दोस्तों साथी, तो छूट एक वस्तु कर रहा है, एक वस्तु का छूट कर रहा है कितने वस्तु पे दोस्तों, चार वस्तु पे, गुणे सौ कर देंगे दोस्तों, प्रतिशत मिल जाएगा। इसका मतलब अगर हम कुल छूट प्रतिशत निकालते हैं, कुल छूट प्रतिशत निकालेंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, कुल छूट प्रतिशत निकालते हैं, इससे काट देंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, पच्चीस। इसका मतलब दुकानदार का कुल छूट प्रतिशत जो है वो पच्चीस प्रतिशत का है। तो जो भी व्यक्ति सामान खरीदने वाला है अगर कुल छूट लेगा तो उसको पच्चीस प्रतिशत की छूट मिल जाएगी। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्त ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों साथ। अब देखिए प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, कोई दुकानदार दस प्रतिशत की छूट देता है तब उसे बीस प्रतिशत का लाभ होता है, यदि छूट बीस प्रतिशत हो जाए तब लाभ कितना प्रतिशत होगा। और देखिए दोस्तों, ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पीछे इस तरह का सवाल बता चुके हैं तो आप इस सवाल को डायरेक्ट बताते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, जो छूट दिया जाएगा वो एमपी पे दिया जाएगा और जो लाभ लिया जाएगा वो सीपी पे लिया जाएगा। इसका मतलब सीपी का लाभ बीस प्रतिशत का है तो एक सौ बीस हो जाएगा दोस्तों। और दस प्रतिशत की छूट है, इसका मतलब एमपी पे दस का छूट है तो नब्बे हो जाएगा दोस्तों। और देखिए दोस्तों, सीपी बटे अगर हम एसपी करते हैं तो क्या मिलेगा दोस्तों, तो नब्बे बटे एक सौ बीस मिल जाएगा। अब बताइए दोस्तों, नब्बे रुपये का सामान अब एक सौ बीस रुपये में बेचेंगे तो आपको, देखिए दोस्तों अब यहाँ से लाभ और छूट दोनों निकाल चुके हैं। अब आगे कह रहा है अगर छूट बीस प्रतिशत हो जाए, अब छूट जो है वो बीस प्रतिशत हो जाए। अब बताइए दोस्तों, सामान को सामान खरीदे हैं कितने में दोस्तों, तो देखिए दोस्तों अब कह रहा है जो छूट प्रतिशत है ना वो बीस प्रतिशत का छूट हो जाए, तो बीस प्रतिशत का छूट हो जाए, ये सामान बेच कितने में रहे हैं दोस्तों, एक सौ बीस रुपये में बेच रहे हैं। तो बताइए दोस्तों, एक सौ बीस रुपये में बेच रहे हैं, अब छूट हमको बीस प्रतिशत का करना है, अब सामान कितने में बेचेंगे दोस्तों, इसका मतलब इसका अगर हम दस प्रतिशत का मान निकालेंगे तो बारह बीस का मान चौबीस, तो चौबीस घटा देंगे दोस्तों। इसका मतलब चौबीस घटा देंगे तो सामान बेचेंगे कितने में दोस्तों, छियानवे रुपये में। इसका मतलब अब एसपी करेंगे सामान को छियानवे रुपये में। तो बताइए दोस्तों, सामान खरीदा गया नब्बे रुपये में और बेचा गया छियानवे रुपये में, तो कितने रुपए का आपको लाभ होगा दोस्तों, तो छः रुपये का लाभ होगा। कितने पे दोस्तों, नब्बे पे गुणे सौ कर लेंगे तो लाभ प्रतिशत मिल जाएगा। इसका मतलब अब लाभ प्रतिशत निकालेंगे तो अब लाभ प्रतिशत निकालेंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, देखिए दोस्तों जीरो से जीरो काट देंगे, इसको काटेंगे तीन, इसको काटेंगे दो, तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, बीस बटे तीन मिल जाएगा। भाग लगाएंगे क्या मिल जाएगा दोस्तों, छः सही दो बटे तीन। इसका मतलब अब लाभ प्रतिशत हो जाएगा दोस्तों छः सही दो बटे तीन प्रतिशत का। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे, इसमें आपको डाउट या दिक्कत नहीं हुआ होगा। नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों साथी।
और देखिए दोस्तों, प्लीज़ अगर आप सवालों को समझ नहीं पाते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए दोस्तों, तो हम आपको इतने अच्छे से सवालों को बताएंगे दोस्तों, इतने अच्छे से आपको समझाएंगे दोस्तों कि कोई भी सवाल होगा दोस्तों, चाहे वो इजी सवाल हो चाहे हार्ड सवाल हो, आपको बड़े आराम से समझ में आएगा। हम आपको इतने पार्ट पढ़ा चुके हैं दोस्तों, तो आशा और उम्मीद करते हैं कि अगर आपको ऐसे तेज़ी से सवाल को बता रहे हैं तो आप समझ जाएंगे दोस्तों। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों साथ। अब देखिए प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक दुकानदार किसी वस्तु पर बीस प्रतिशत अधिक अंकित करता है परंतु दस प्रतिशत की छूट भी देता है। यदि एक केजी के बजाय नौ सौ ग्राम ही दे तब कुल मिलाकर उसे कितने प्रतिशत का लाभ होगा। अब देखिए दोस्तों, इस सवाल को बनाएंगे कैसे। देखिए दोस्तों, कोई दुकानदार है वो बीस प्रतिशत अधिक अंकित कर दिया, कोई सामान खरीद के लाया, उस पर स्टिकर बीस प्रतिशत अधिक का लगा दिया दोस्तों, तो बीस प्रतिशत अधिक अंकित कर दिया, उसके बाद भी दस प्रतिशत की छूट देता है और बाद में जब वो सामान तौलता है तो एक केजी के बजाय वो नौ सौ ग्राम का प्रयोग करता है, तो कुल उसे कितने प्रतिशत का लाभ होगा दोस्तों, यही सवाल कहना चाहता है। तो देखिए दोस्तों, पहले लाभ निकालेंगे, पहला लाभ प्रतिशत कितना होगा, तो पहले Profit निकालेंगे, Profit वन। तो बताइए दोस्तों, यहाँ पे बीस प्रतिशत का लाभ ले रहा है तो बीस और दस की हानि कर दे रहा है तो माइनस दस, परिवर्तन वाला दोस्तों फार्मूला लगा देते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दस बीस इंटू दस बटे क्या हो जाएगा दोस्तों, हंड्रेड हो जाएगा। देखिए दोस्तों, दो जीरो दो जीरो काट देंगे, इसमें से इसको घटा लेंगे, क्या मिल जाएगा दोस्तों, दस मिल जाएगा, दस में से दो घटा लेंगे, इसका मतलब Profit वन जो निकालेंगे दोस्तों वो आठ प्रतिशत का आएगा। अब बताइए दोस्तों, आपको किसी वस्तु पे आठ प्रतिशत का लाभ लेना है, इसका मतलब जब सीपी कितना होगा दोस्तों, जब सीपी सौ रहा जब सीपी सौ रहेगा और एसपी कितना रहेगा दोस्तों, एसपी एक सौ आठ रुपये रहेगा, तभी तो आपको आठ प्रतिशत का लाभ होगा। तो यहाँ से सीपी और एसपी मिल गया। अब देखिए दोस्तों आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है, आगे का देखिए दोस्तों सीपी क्या बनेगा, बताइए दोस्तों 900 ग्राम तोड़ रहा है, इसका मतलब आगे का सीपी 900 ग्राम बनेगा। यहाँ के एसपी क्या बनेगा दोस्तों, यहाँ के एसपी एक हज़ार बनेगा, क्योंकि कस्टमर को लग रहा है हम एक केजी सामान पा रहे हैं, लेकिन रियल में वह 900 ग्राम तोड़ रहा है। अब देखिए दोस्तों, आपको कह रहा है कितने प्रतिशत का लाभ होगा, तो एसपी और सीपी में क्या करेंगे दोस्तों, रिलेशन निकालेंगे। तो रिलेशन निकालेंगे दोस्तों, देखिए दोस्तों एसपी का मान 108 गुणे यहाँ पे एसपी का मान 1000 और सीपी का मान क्या है दोस्तों, तो सीपी का मान 100 है यहाँ पे और सीपी का मान यहाँ पे 900। अब देखिए दोस्तों एसपी बाई अगर हम सीपी में रिलेशन निकालते हैं तो क्या मिलेगा दोस्तों, देखिए दोस्तों दो जीरो दो जीरो आप बड़े आराम से कर देंगे दोस्तों। अब देखिए दोस्तों इसका भाग लगा देंगे इसमें, तो बताइए दोस्तों एक और दो बारह बार में लग जाएगा दोस्तों। यहाँ का एक जीरो से एक जीरो काट देंगे दोस्तों। अब इसको काटेंगे छः और इसको काटेंगे तो पाँच। अब बताइए दोस्तों छः बटे पाँच, इसका मतलब पाँच रुपये का सामान आप छः में बेचेंगे। बताइए दोस्तों आपको क्या होगा दोस्तों, लाभ होगा। तो लाभ प्रतिशत निकालते हैं दोस्तों, कितने का लाभ दोस्तों, एक का लाभ कितने पे दोस्तों, पाँच पे गुणे सौ कर देंगे तो लाभ प्रतिशत काटेंगे कितना मिल जाएगा दोस्तों, बीस। इसका मतलब सवाल में इस कारोबार में उस दुकानदार को बीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं दोस्तों साथी। और प्लीज़ दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें कि मैं आपको कैसा पढ़ा रहा हूँ, मेरा पढ़ाना आपको कैसा लगता है दोस्तों साथी।
और वीडियो को लाइक पक्का करिए दोस्तों। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक दुकानदार किसी वस्तु को उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये में बीस प्रतिशत लाभ पर बेचता है। यदि लागत पचास प्रतिशत बढ़ बढ़ दी जाती है और बिक्री मूल्य में तीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। अब बताइए दोस्तों, देखिए दोस्तों हम आपको जितने सवाल बता रहे हैं ना बहुत यूनिक तरीके से बता रहे हैं। अब देखिए जो दोस्तों, जो भी स्टूडेंट या जो भी दोस्तों साथी इस सवाल में रुपए को लेके लगाएंगे ना, वो सवाल को रियल में सही से बना नहीं पाएंगे, उनको बहुत तकलीफ होगी, उनको बहुत प्रॉब्लम होने वाली है दोस्तों साथी। तो आपको जैसे हम सवालों को हैंडल करना सिखा रहे हैं दोस्तों, आप तरीकों पे काम करिए दोस्तों। तो जब आप तरीकों पे काम करेंगे तो आप सवाल भी लगाने योग्य होंगे दोस्तों, और आप काम भी करना बहुत बहुत आराम से आपको काम करना आ जाएगा और किताब के दोस्तों हर एक सवाल आप लगाने योग्य हो जाएंगे। अब देखिए दोस्तों सवाल में कह रहा है बीस प्रतिशत लाभ। देखिए दोस्तों एक दुकानदार किसी वस्तु को इतने में बीस प्रतिशत लाभ पर बेचता है। बताइए दोस्तों सामान को हमको बीस प्रतिशत लाभ पर बेचना है, इसका मतलब देखिए दोस्तों अगर सीपी मान लेते हैं सौ रुपये है, सौ रुपये है तो एसपी कितना होगा दोस्तों, तो एसपी हो जाएगा एक सौ बीस रुपये, तभी तो हम बीस रुपये बीस प्रतिशत लाभ पर बेचेंगे। यदि लागत मूल्य पचास प्रतिशत बढ़ा दिया जाए, इसका मतलब क्रय मूल्य को कह रहा है पचास प्रतिशत बढ़ा दिया जाए, तो देखिए दोस्तों जब क्रय मूल्य को पचास प्रतिशत बढ़ाएंगे इसका मतलब अब सीपी क्या होगा दोस्तों साथी, तो अब जो सीपी होगा दोस्तों एक सौ पचास रुपये हो जाएगा, क्योंकि इसका पचास का मान निकालेंगे तो पचास आ जाएगा दोस्तों। लेकिन विक्रय मूल्य को दोस्तों, विक्रय मूल्य को तीस प्रतिशत बढ़ा दिया जाए, और देखिए दोस्तों इसका अगर हम तीस प्रतिशत का मान निकालेंगे तो कितना मिल जाएगा दोस्तों, इसका तीस प्रतिशत का मान निकालेंगे तो छत्तीस मिलता है। अब इसमें छत्तीस जोड़ देंगे तो इसका मतलब अब एसपी निकालेंगे तो अब एसपी क्या होगा दोस्तों, इसमें जोड़ देंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों एक सौ छप्पन रुपये। बताइए दोस्तों सामान खरीदा गया एक सौ पचास रुपये में और बेचा गया एक सौ छप्पन रुपये में, तब लाभ हो जाएगा दोस्तों। कितने प्रतिशत का लाभ होगा, तो लाभ प्रतिशत निकालते हैं दोस्तों। तो लाभ प्रतिशत कितने का लाभ दोस्तों, छः का लाभ कितने पे दोस्तों, एक सौ पचास पे गुणे सौ कर देंगे तो लाभ प्रतिशत मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों एक जीरो से एक जीरो काट देंगे दोस्तों, इसको पाँच से काट देंगे दोस्तों तो पाँच तीन पंद्रह, इसको पाँच से काट देंगे दो बार में, इससे काट देंगे दोस्तों दो बार में, तो कितने का लाभ आएगा दोस्तों, चार का लाभ। इसका मतलब इस कारोबार में जो दुकानदार है उसको चार प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे, इसमें आपको डाउट या दिक्कत नहीं हुआ होगा। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ चलते हैं दोस्तों साथी। देखिए प्यारे दोस्तों नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक वस्तु को तीन प्रतिशत हानि पर बेचा गया था, यदि वस्तु को सात सौ पचास रुपये अधिक में बेचा जाएगा तो लाभ तो लाभ बारह प्रतिशत का होगा, वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। और देखिए दोस्तों रियल में इस तरह जितने भी सवालों को पढ़ाने रहे हैं ना दोस्तों, अगर आप पार्ट वन से देखते हुए आएंगे ना दोस्तों तो रियल में आप सवालों को बनाने योग्य होंगे, आपको दिक्कत या डाउट नहीं होगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हानि दिया गया है और यहाँ पे क्या दिया गया है दोस्तों, लाभ दिया गया है। तो बताइए दोस्तों लाभ और हानि का क्या करते हैं दोस्तों, योग करते हैं, पीछे आपको सिखा चुके हैं। तो बताइए दोस्तों बारह में तीन जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा दोस्तों, पंद्रह। पंद्रह प्रतिशत का मान कितना दिया गया है दोस्तों सवाल के अंदर, सात सौ पचास रुपये दिया गया है। अगर हम सौ प्रतिशत का मान निकालेंगे दोस्तों सीपी निकल जाएगा, इससे काट देंगे दोस्तों कितनी बार में, पाँच बार में, तो पचास बन जाएगा।
इसका मतलब वस्तु का क्रय मूल्य कितना आ गया दोस्तों, पाँच हज़ार आ गया। अब देखिए दोस्तों, अगर वस्तु का क्रय मूल्य पूछा गया होता, सीपी पूछा गया होता तो ये आंसर हो गया होता, लेकिन सवाल में वस्तु का विक्रय मूल्य फाइंड करना है दोस्तों। तो विक्रय मूल्य देखिए दोस्तों, आपको पीछे बताया है, विक्रय मूल्य पहले वाले लाभ या हानि पे निकाला जाता है। तो पहला तीन प्रतिशत कहानी है दोस्तों, इसका मतलब एसपी निकाल लेंगे। अब देखिए दोस्तों, अगर हम पाँच हज़ार का एक प्रतिशत का मान पूछेंगे तो दो अंक पे दशमलव लगा देंगे पचास, तो तीन का मान एक सौ पचास, इसका मतलब इसमें से एक सौ पचास घटा देंगे तो एसपी क्या बन जाएगा दोस्तों, वस्तु का विक्रय मूल्य क्या बन जाएगा, घटा देंगे जीरो पाँच और आठ और चार, इसका मतलब अड़तालीस सौ पचास रुपये वस्तु का विक्रय मूल्य हो गया। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्त ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे, इसमें आपको डाउट या दिक्कत नहीं होगा हुआ होगा। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक दुकानदार ने पचहत्तर कलम की चिन्हित कीमत पर पंचानवे कलम खरीदा और उसे ग्राहक को चिन्हित मूल्य पर बेच बेचता है, तो उसका लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। और देखिए दोस्तों, पंचानवे कलम का चिन्हित मूल्य, इसका मतलब मार्क प्राइस, और खरीदा कितना दोस्तों, पंचा सॉरी सेवेंटी फाइव कलम का चिन्हित मूल्य जो है दोस्तों वो पंचानवे कलम खरीद खरीदता है। इसका मतलब जो भी दाम था सेवेंटी फाइव कलम का, उस उतने दाम में वो ले लिया है पंचानवे कलम। इसका मतलब सीपी में और एमपी में रिलेशन निकाल लेंगे दोस्तों। रिलेशन कैसे निकालेंगे दोस्तों, सीपी क्या है दोस्तों, सीपी है पंचानवे कलम, तो पंचानवे, और मार्क प्राइस कितने कलम का लिया है दोस्तों, तो इसका मतलब एमपी का जो है, एमपी का पचहत्तर है। इसका मतलब सीपी में और एमपी में रिलेशन निकाल लेंगे दोस्तों। तो रिलेशन निकालेंगे सीपी, सीपी संबंधी एमपी अगर हम रिलेशन निकालते हैं तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, सेवेंटी फाइव बाई पंचानवे। आप ऐसे समझिए दोस्तों, आप ऐसे देखिए दोस्तों, ऐसे समझिए कि पचहत्तर रुपये का कोई व्यक्ति सामान लिया है और बेचा है पंचानवे रुपये में, चिन्हित मूल्य पर बेच दिया है। इसका मतलब रियल में पचहत्तर कलम लिया और बेचा है पंचान पंचानवे कलम के दाम के बराबर बेच दिया है पचहत्तर कलमों को, इसका मतलब लाभ हो जाएगा। तो लाभ प्रतिशत निकालेंगे दोस्तों, कितने का लाभ होगा दोस्तों, तो लाभ प्रतिशत निकालते हैं, तो इसमें से इसको घटा देंगे तो क्या मिलेगा दोस्तों, बीस, बीस रुपए का लाभ कितने पे दोस्तों, पचहत्तर पे गुणे सौ कर देंगे तो लाभ प्रतिशत मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों, पच्चीस से काटेंगे, पच्चीस चौका इससे काट देंगे तीन बार में, इसका गुणा कर देंगे क्या बन जाएगा दोस्तों, अस्सी बटे तीन, इसका भाग लगाएंगे तीन दूना छः, फिर तीन छः अट्ठारह सौ, इसका मतलब क्या मिल जाएगा दोस्तों, छब्बीस सही दो बटे तीन प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्त ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे, इस सवाल में आपको डाउट या दिक्कत नहीं होगा। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों साथी। और देखिए दोस्तों प्लीज़ अगर आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक करिए दोस्तों। और देखिए दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप कमेंट करें कि हम आपको कैसा पढ़ा रहे हैं। फिर जब आप कमेंट करेंगे ना दोस्तों, या हम आपको कैसा समझा रहे हैं, जब आप कमेंट करेंगे, जब हम आपका कमेंट देखेंगे तो हम और भी अच्छे से पढ़ाने की कोशिश करेंगे दोस्तों साथी। आपको ऐसा कोई सवाल नहीं होगा जो आपको समझ में नहीं आएगा, बस आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमको बताइए दोस्तों। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, दो घड़ियों की कुल लागत मूल्य सोलह हजार आठ सौ रुपये है। पहली घड़ी को चालीस प्रतिशत लाभ पर और दूसरी घड़ी को तीस प्रतिशत हानि पर बेची गई, तो कुल मिलाकर ना तो कोई लाभ हुआ और ना तो कोई हानि। प्रत्येक घड़ी की लागत मूल्य ज्ञात कीजिए। अब देखिए दोस्तों आपको पहले एक पॉइंट बता रहे हैं, यहाँ पे एक पॉइंट सीखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, किस कंडीशन में ना तो कोई लाभ होता है ना तो कोई हानि होता है। देखिए दोस्तों, मान लीजिए कोई दुकानदार है और सामान को सौ रुपये में खरीद के लाएगा और सामान को सौ रुपये में बेच भी देगा दोस्तों, तो इस कंडीशन में उस दुकानदार को ना तो कोई लाभ होता है ना तो कोई हानि होता है। बस ये छोटा सा पॉइंट है दोस्तों, इस पॉइंट को समझिए, सवाल आप बड़े आराम से लगाने योग्य हो जाएंगे। देखिए दोस्तों, सी पी वन मान लीजिए वस्तु का क्रय मूल्य सी पी वन, तो पहली वस्तु को कितने परसेंट लाभ पर दोस्तों, तो पहली वस्तु को चालीस परसेंट लाभ पर बेचा है तो चालीस। देखिए दोस्तों, सी बराबर C P two, C P two क्या हो जाएगा दोस्तों, सी पी टू कर लेंगे तो कितना मिल जाएगा दोस्तों, दूसरी घड़ी को तीस प्रतिशत हानि पे तो तीस हो जाएगा दोस्तों। प्रतिशत प्रतिशत दोनों साइड है, कट के खत्म हो जाएगा। इसका मतलब सी पी वन अगर संबंधित सी पी टू अगर हम रिलेशन निकालते हैं दोस्तों तो क्या मिलेगा दोस्तों, तो यहाँ से मिल जाएगा दोस्तों तीस बटे चालीस। अब यहाँ से जीरो से जीरो काट लेंगे बड़े आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगा। इसका मतलब अब देखिए दोस्तों, जितने का हम सामान खरीदे हैं ना उतने में बेचेंगे तभी हमको ना तो कोई लाभ होगा ना तो कोई हानि होगा। इसका मतलब सामान को बेचा गया है दोस्तों सोलह हज़ार आठ सौ रुपये में, दो घड़ियों की कुल लागत कीमत, इसका मतलब दोनों घड़ी को खरीदा गया है दोस्तों सोलह हज़ार आठ सौ रुपये में। अब बताइए दोस्तों, जब दोनों घड़ी को सोलह हज़ार आठ सौ रुपये में खरीदा गया है तो जब सोलह हज़ार आठ सौ रुपये में बेचेंगे तभी तो ना तो हमको कोई लाभ होगा ना तो कोई हानि होगा। इसका मतलब इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या बनेगा दोस्तों, सात, सात, सात यूनिट का मान सवाल के अंदर दिया गया दोस्तों। सात यूनिट का मान कितना दिया गया दोस्तों, सोलह हज़ार आठ सौ रुपये दिया गया है। अब देखिए दोस्तों, अगर हम तीन यूनिट का मान निकालते हैं तो पहले वस्तु का क्रय मूल्य मिल जाएगा, अगर हम चार यूनिट का मान निकालेंगे तो दूसरे वस्तु का क्रय मूल्य मिल जाएगा। पहले इससे काट देंगे दोस्तों, इससे काट देंगे तो सात दूना चौदह, दो सात चौक अट्ठाईस, इतना आ जाएगा दोस्तों चौबीस सौ। अब देखिए दोस्तों, इसमें गुणा कर देंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, तो मिल जाएगा आपको बहत्तर। इसका मतलब सी पी वन कितना बनता है दोस्तों, बहत्तर सौ रुपये, और सी पी टू निकालेंगे दोस्तों छियानवे सौ रुपये। इसका मतलब पहले घड़ी का क्रय मूल्य बहत्तर सौ रुपये था और दूसरी घड़ी का क्रय मूल्य छियानवे सौ रुपये था। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे, इसमें आपको डाउट या दिक्कत नहीं हुआ होगा। तो देखिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। नेक्स्ट जल्दी ही आपको अगली वीडियो में आपसे मुलाकात करते हैं। और देखिए दोस्तों, मैं कहीं शादी में चला गया था इसलिए गैपिंग हो गई, वीडियो को कंटिन्यू डाल नहीं सकें क्योंकि मैं दिल्ली चला गया था दोस्तों शादी में किसी के, मेरी दीदी है वहाँ पे शादी में चला गया, इसलिए वीडियो कंटिन्यू आपको डाल नहीं सके। लेकिन देखिए दोस्तों, हम आपको कंटिन्यू वीडियो डालते रहेंगे, बस आप ईमानदारी से हमारे channel से लगे रहिए। और देखिए दोस्तों, कोई भी पार्ट आपको समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में हमको कमेंट करके बताइए, सर हमको ये नहीं आ रहा है, तो हम उस वाले पार्ट को या उस वाले चीज़ को बहुत अच्छे से आपको बताएंगे दोस्तों। आपको देखिए दोस्तों, इतने यूनिक तरीके से आपको क्वेश्चन को कराएंगे या समझाएंगे दोस्तों, आपको आपकी किताब का ऐसा कोई भी सवाल नहीं होगा जो आपसे लगेगा नहीं, आपके पेपर सेट का ऐसा कोई भी सवाल नहीं होगा जो आपसे लगेगा नहीं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों, और वीडियो को दोस्तों लाइक और कमेंट जरूर करें दोस्तों। तो नेक्स्ट आपसे अगली वीडियो में आपसे जल्दी ही मुलाकात करते हैं दोस्तों। Thank you दोस्तों।